जग रूठे चाहे सारा मेरा शाम ना रूठे कि ठाकुर जी अगर अपना बनाई लियाए न तो अंतिम समय तक साथ निभाईएगा बीच में गूठ नहीं देगा जग रूठे चाहे सारा मेरा शाम ना रूठे जग रूठे चाहे सारा मेरा शाम ना रूठे और जियों में जब तक शाम तिरा दरबार न चुटे मेरे शाम कितने लोगों की घर पर लड़ू वपाल जी की सेवा होती है यहाँ Hai यहाँ पर उस्धिया सब्स natur ने-उस जया पंपक करें इनर City उनकी सेवा करें इत्र सेवा कर रहे हो तो गुन गुनाईएगा संग में मेरे शाम, मेरे शाम, मेरे शाम एक तेरे भरोसे पर मैंने ये भाव जब लिख रहा था स्री जी की कृपा से तो ऐसा भाव था कि इसका संसार में ऐसी प्रचार करना है कि एक एक व्यक्ति के दिल का भाव होई है तो आप सभी को कहना है इक तेरे भरोसे पर मैंने अपनी ये नाव चलाई है अपनी ये नाव चलाई है लाखों तूफां आए लेकिन मेरी नाव ने मंजिल पाई है मेरी नाव ने मंजिल पाई है तेरे हाथ से मेरी ये पतवार न छूटे और जीओं में जब तक शाम तरह न छूटे और जीओं में जब तक शाम तक शाम तक शाम तक शाम तक शाम चलते चलते गिर जाता हूँ उस वक्त भी अपने पास खड़ा मेरी शाम तुझे ही पाता हूँ हर किसी के जीवन में सुख और दुखाते रहते हैं क्योंकि सुख और दुखी जीवन का इसनी नाव नेगा लेकिन जो सुख में भी शुक्राना करता रहें एक बात याद आ रहे हैं श्री विनोद अगरवाल बाओ जी की वेक उंटवासी श्री बाओ जी की उन्होंने एक बहुत सुंदर बात कही यहीं योगरनात मंदिर में संकिर्तन था तो हम बाओ जी के पास बैठे थे किसी ने प्रशन किया कि बाओ जी सिर्फ सेठों का इठाकुर रह गया बाओ जी के पास बैठा एक संसर उन्होंने का कि आप कईसे कह सकते हैं कि कि सिर्फ सेठों का है बोले आप विहारी जी चले जाओ अगर आप उन विहारी जी में और घर पर विराजमान लट्टू गो पाल में यदि अंतर करते हैं तो अभी आप नरसरी में नहीं केवल क्रच में अभी बैठना सीख रहें अभी स्कूल की तरफ मुख नहीं हुआ और जिस दिन ये अंतर समाप्त हो गया तो फिर क्या बिहारी जी घर पर पकवान बना और ठाकुर जी को पकाते रहूं फिर तुरंत बाउजी ने एक बात और कही क्या कि एक व्यक्ति था बहुत सा उकार था ठाकुर जी के खूब प्रार्थना किया करता था उसने ठाकुर जी से का ठाकुर जी मैं आप कितनी सेवा करता हूँ अब जीवन के शाम होन चली है ऐसी कुपा तो करो कि आपका प्रतेक्श दर्शन पा सकूँ ठाकुर जी ने सुपन में आ करके कहा कि सुबा तो जब समुंदर किनारे साहिर करने जाता है तो जड़ा देखियो पीछे मुण करके तुझे हमारे होने का ऐसास होगा हमारे होने का क्या होगा ऐसास होगा सुबा वो व्यक्ति गया समुंदर किनारे जब वो सैर करके लोट रहा था उसने पीछे मुण के क्या देखा जहां जहां से वो चल करके आ रहा था वहीं पर उसके दो पग और दो पग और जो संग में चलते आ रहे हैं कितने पग टोटल? दो पग ठाकुर जी के और दो पग उस व्यक्ति बहुत प्रसन्न हुआ लेकिन सुख और दुख जो जीवन का ही नाम है इसके बिना जीवन है नहीं सुख है दुख है कभी सुख आगे कभी दुख आगे दुख आया उस व्यक्ति पर कि उस व्यक्ति का कारोबार ठप हो गया बीवी छोड़ गई, बच्चे छोड़ गई, नोकर चाकर सब छूट गई लेकिन सेर जाना नहीं छोड़ा उसे और क्या देखता है अब वो चार पक की जगा बग रह गए सेवा बरकरार ठाकूर जी की सेवा में तनिक भी कमी नहीं फिर समय बदला, फिर पैसा आया फिर कारोबार जमका, परिवार आ गया बेटे बहुए आ गए और पक हो गए आज उसने ठाकूर जी को पकल लिया कि तू भी दुनिया की तरा है दुनिया आई तू भी आ गया दुनिया गई तू भी चला गया बोले नहीं प्यारे जब तेरा सही वक्त होता है तो तेरे संग चलता हूँ इसलिए पक चार थे और जब बुरा वक्त होता है तो मेरी गोद में होता है पक सिर्फ मेरे थे तू तो मेरी गोद में था ऐसा कोई प्राणी नहीं जिसके जीवन में सुख और दुख नाते हो तो एक बार कह दीजे न जब जब पीठों कर खाकर मैं चलते चलते गिर जाता हूँ उस वक्त भी अपने पास खड़ा मेरे शाम तुझे ही पाता हूँ ये कब संबब है जब कलेक्टिविटी ओके हो कि फाल्टी यहाँ हो और एमसी भी वहाँ गिर जाए दिल से जुडी ये तार कभी ये तार न तूटे और जियू में जब तक शाह तेरा तरवार न तूटे अच्छा केवल भजर काई आनन्द ले रहे या चाहते हूँ कि जब तक शाह हूँ तेरा तरवार न तूटे तो जब उठाकर के हाथ फिल कुसी दे जूपते हूए भूल करके कि यहां पर कोई बैठा है जो मुझे देखकर हसेगा और हसेगा तो हसने दोना वो तो खुश्पना चाहिए मेरे शाँ मेरे श्याह, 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 मेर मेरे चाप बस एक तमना जीवन में जब यह भाब लिख रहें पे तो द्शिरी जी से क्या माझा जा जा बहुत कुछ माझ लिया श्री जी से और श्री जी ने दिया भी खूम PHIL CET यह अहुँद ने कि यहां बैठने की अवकाद थोड़ी थी लेकिन श्रीजी ने ठाकुर जी ने कृपार कर बिठाया व्यास गति पर ठाकुर जी की कृपरा से बैठे तो ऐसी चीज मांगनी चाहिए जो अजर रहे अमर रहे हमारे बाद भी और लोगों भी उसका अनंद लेते रहें क्या कि व्रिंदावन में परसाना में छोटी सी बु लेते हुए कि श्रीजी ने इस पुकार को सुन लिया है बहुत जल्दी हम आप तक यह पैसिस पहुचा देंगे कि जमीन कहां ली गई है जहां पर मेरट के नाम से भफ्य आश्रम का निर्वाण होने जिए भफ्य आश्रम और बस एक तमना जीवन में मेरे शाम तेरा ही या हाल में पावर रहलेगा बस व्रिंदावन का वास मिले बस व्रिंदावन का वास मिले सरकार कोई गलती हो गई क्या था पुर जी से आप से कह रहा हूं आप नहीं जाना चाते तो हमारे लिए मांग लीजी ना उठाई जरा दोनों है हो बस व्रिंदावन का वास मिले हो बस बरसाने का वास मिले हरी नाम की मस्ती किसमत वाला हलूते हरी नाम की मस्ती किसमत वाला दोते और जीओ में जब तक शाव मेरा दर्बार न चूथे मेरे शाव मेरे शाव मेरे शाव पुलिश विंदावन भी हरी नाम की जये